करें इस क्वेश्चन की तो इसमें बोलता है कि स्पीड ऑफ अ करंट जो है वो 2 मीटर पर सेकेंड है और जो speed of boat in downstream जो है वो 9 टाइम्स है स्पीड ऑफ करंट का। तो हमें बताना है कि बोट को कितना टाइम लगेगा 756 मीटर ट्रेवल करने में upstream as well as downstream. तो अपस्ट्रीम में भी 756 मीटर जाना है, डाउनस्ट्रीम में भी 756 मीटर जाना है। अच्छा बताइए, हमने अज्यूम कर लिया कि u जो है वो क्या है, speed of stream, speed of stream हो गया, और ये कितना है 2 मीटर पर सेकेंड। जो v है ये क्या है, स्पीड ऑफ बोट। तो डाउनस्ट्रीम में बोला है, डाउनस्ट्रीम में क्या होता है, u प्लस v वन नाइन टाइम्स है, तो 9 टाइम्स का मतलब कितना हो गया 18। तो यहाँ से v का वैल्यू कितना आ गया 16 मीटर पर सेकेंड। तो हमें पता चला कि जो स्पीड ऑफ बोट है ना वो है 16 मीटर पर सेकेंड। हमें जो क्वेश्चन में चाहिए वो बोलता है कि 756 मीटर जाना है भाई, डाउनस्ट्रीम में स्पीड कितना हो गया 18 प्लस 756 मीटर आना भी तो है। अपस्ट्रीम में स्पीड कितना हो जाएगा 16 में से 2 माइनस करेंगे ना, आ गया 14। टोटल टाइम कितना हो गया अठारह चौक बहत्तर, अठारह दूना छत्तीस, चौदह पच्चीस सत्तर, चौदह पच्चीस, चौदह पचहत्तर नहीं, चौदह चौके छप्पन, ये आ गया 96 सेकेंड। 96 सेकेंड को हम क्या लिख सकते हैं, 1 मिनट 36 सेकेंड लिख सकते हैं, तो आंसर है बिल्कुल लिख सकते हैं। तो जो क्वेश्चन है इसका आंसर है 1 मिनट 36 सेकेंड, जो कि है ऑप्शन नंबर 1। उम्मीद है ये चीज़ें आप समझ पाए होंगे। फिर भी कोई डाउट रहे तो आप कमेंट सेक्शन में।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट पीवाईक्यू का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।